दूस्तों आपको ट्राटा का सॉफ्ट्र गरुड़ा वीकनेटर मेहंदर का आइसमार्ट जालिटेस्ट का हाडवर वी एच्छी इसके नत्ट चैजिए था आपको आपको बताया जाएगा कि जो बूस्ट प्रेसर का फॉल्ड कोड बूस्ट प्रेसर वेरी लो तो उस करते हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब को जैसे मारे आने अले सभी वीडियों से पहले आप तक पहुचे मैं मितुपाद है आप देख रहे हैं यस आटो में यूटूब चैनल जो हम लोग लाश्ट चेक पॉइंट बताया था चेक चेक अफैers चेक करना है जो अभी इंटेक लाइन में आ तो नहीं रहा यहा पो चेक करना है इसकी hyster को डाता है और कोई एक fault code आता है जैसा boost pressure का या turbo charger का ऐसा fault code आ सकता है तो इसके regarding आपको यह चेक करना होता है तर्बो सार्फ का play चेक करना होता है तर्बो सार्फ का play कितना है आप यह समझ के होंगे क्योंकि यह intra और sht plus जो bs6 गाड़ी आई है और उसके बाद जो s gold plus है लेटेस्ट गाड़ी आ रहें सीडीप के साथ प्रिक्टल वाइरिंग सीडीप के साथ में जो गाड़ी आ रहें उसमें यह fault code बहुत ज्यादा आ रहे हैं तो इसके रिकाड़ी मेंने यह वीडियो बान है जैसे आपको यह नई गाड़ी में काम करने के लिए असानी हो तो अब हम लोग का जो नेक्स्ट पॉइंट है वेक्यूम लिकेज इन टर्बो बूस्ट प्रेसर एक्चुएटर आपको चेक करना है वेक्यूम कहीं से अगर पाइप कहीं से लिकेज रहेगा तो भी यह फॉल्ट जनरेट होगा और गाड़ी में पूर पीकप का इसुआ आएगा इसके लिए आपको यह भी चेक्पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है आपको यह भी चेक्पॉइंट चेक करना रहेगा फिर उसके बाद जो हम प्लेट होता है उसका उंप Link निकाले तो आपको यह ख़े करने लगता है तो अपको पीछे चेक करना है मस s एक्ट पॉइंट है आपको चेक करना रहा टर्बो पुष्ट प्रेसर एक्ट्वेटर फीडवेक सेंसर टर्बो मिल रहे हैं उसके वाइरिंग से कोई भी फॉल्ट कोड़ा इसके लिए आपको फ्यूज और रिले दोनों चेक करना बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप फ्यूज और रिले चेक करोगे तो ही आपको मालूम पड़ेगा कि वायरिंग इसका सही है कि नहीं अपने वोल्टेज चेक कर रहा है वोल्टेज नहीं तो अब क्या करेंगे फ्रले आपको रिले चेक करना रहा फिर उसके बाद अगर फ्यूज ठीले सएफ इसके बाद आप फाड़ेंगे वायरिंग को चेक करेंगे फिर उसके बाद जो लोग का लाइश पॉईंट है औरनेक्स पॉइंट जो है टर्बो चारजडर वेस्ट ग करना है ऐसा हम टेखनिकली लैंगविज में बात करें तो फिर टर्बो का जो वेश्ट के एक्टुएटर होता है सट ओपन हो जाता है उसका वाल होता है तो इसके लिए फॉल्ड को जन्रेट होता है फिर उसके बाद जो लाश्ट वाल चेकपोंट चेक डीपी अफ यह काफी होता है कि कि जब गाड़ी में बार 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 यजन्स न होता है तो उसके बाद यह टीपी मुझा हो जात है डीजल पार्टी करें बहुत सरे लोग क्या करते हैं अगर यह फॉल को डार है इसके खोल के डीजल से धो देंगे जब आप डीजल से धो दोगे तो गाड़ी का प्रॉलम और बढ़ेगा कम नहीं होगा सूट मस बढ़ेगा कम नहीं होगा इसके लिए आप जरूर ज्यान दे कि डीजल से कभी भी वाश नहीं करने डीपिएफ को अपको यह चीज़ चेक करना रहे फिर उसके बाद इतना अगर आप चेक पॉइंट करते हो आपको निश्चत रूप से गाड़ी का प्रॉलम मिल जाए और गाड़ी सही हो जाएगी असा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा ल यज जाएगी Poker का इतना रहा निश्चत रोस्तों यजह च्छंवा झाल जाएगी करता मोस को आपको पोसस्तों जाया देमाले झालेफी चेक को तापको य'